Hi everyone, welcome to BHU Pathshala. मेरा नाम है Adarsh और जो GK & GS की इम्पोर्टेंट सीरीज़ चल रही है उसका ये सेट नंबर फाइव है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हर एक सेट में हम लोग बीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं जो आपके एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। और हाँ, अगर आप हमारे प्रीमियम कोर्सेज़ को अवेल करना चाहते हैं तो गूगल प्ले स्टोर से BHU पाठशाला ऐप को डाउनलोड करें या फिर दिए गए इस नंबर पे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। ये नंबर रहा, इस पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। Okay, so let's start our video. So the very first question is, how many purusharths are there? कितने पुरुषार्थ हैं? जो भारतीय संस्कृति होती है उसमें पुरुषार्थों की संख्या कितनी है? तो जो भारतीय संस्कृति है इसमें पुरुषार्थों की संख्या है चार। और जो पुरुषार्थ हैं ये हैं धर्म, अर्थ, काम एवं मोक्ष। Question number two is, when Indian Parliament passed Environment Protection Act? कब भारतीय संसद ने पर्यावरण संरक्षण अधिनियम पारित किया? तो ये अधिनियम 1986 यानी 1986 में पारित किया गया था। Question number third is, Ajanta caves are located in which state? Ajanta की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? तो जो अजंता की गुफाएं हैं ये महाराष्ट्र के औरंगाबाद में स्थित हैं। Question number four is, who among the following rulers was known as the Indian Napoleon? निम्नलिखित शासकों में से किसे भारतीय नेपोलियन के रूप में जाना जाता था? तो ऑप्शन ए समुद्रगुप्त को भारतीय नेपोलियन के नाम से जाना जाता था। ओके, स्कंदगुप्त, इन्होंने हूणों के आक्रमण को काफ़ी हद तक रोक दिया था। और चंद्रगुप्त मौर्य मौर्य वंश के ये संस्थापक थे और श्रीगुप्त ये गुप्त वंश के संस्थापक थे। सो, अगली स्लाइड पे चलते हैं। And question number fifth is, who was the author of Rajatarangini? जो राजतरंगिणी पुस्तक थी उसके लेखक कौन थे? तो राजतरंगिणी के लेखक थे Kalhana. Option C will be the option C will be the right answer. Okay, Kalhana was the writer of Rajatarangini. और कल्हण जो है इन्होंने राजतरंगिणी जो लिखी थी, ये राजतरंगिणी हमें कश्मीर के इतिहास के बारे में जानकारी देती है। क्वेश्चन नंबर सिक्स इज, अढ़ाई दिन का झोपड़ा a mosque in Ajmer was constructed by. अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो एक मस्जिद है और ये अजमेर में स्थित है, किसके द्वारा बनाया बनवाया गया था? तो अढ़ाई दिन का झोपड़ा कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाया गया था। Question number seven is, which star is closest to the earth after sun? सूर्य के बाद कौन सा तारा पृथ्वी के सबसे नज़दीक है? तो सूर्य के बाद सबसे नज़दीक जो तारा है वो है प्रॉक्सिमा सेंचुरी। और ऑप्शन सी के बारे में हम बात करें साइरस, तो ये सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है अपने सोलर सिस्टम का।
Question number eight is in which year TISCO was established? किस वर्ष में टिस्को की स्थापना की गई थी? तो TISCO was established in 1907। TISCO की स्थापना 1907 में की गई थी। अगर टिस्को के फुल फॉर्म की हम बात करें तो Tata iron and steel company. Okay, अगली स्लाइड पे चलते हैं। Question number nine is which planet is known as evening star? किस ग्रह को शाम के तारे के नाम से जाना जाता है? तो जब भी बात आएगी इवनिंग स्टार और मॉर्निंग स्टार, तो इवनिंग स्टार हो या फिर मॉर्निंग स्टार हो, आंसर हमारा सही होगा वीनस। वीनस को भोर का तारा या सांझ का तारा भी कहा जाता है। Question number ten is Ganymede is a satellite of which planet? Ganymede किस ग्रह का उपग्रह है? तो जो ये गैनीमेड है ये जुपिटर का उपग्रह है और ये हमारे सोलर सिस्टम का सबसे बड़ा नेचुरल यानी प्राकृतिक उपग्रह है। क्वेश्चन नंबर, जुपिटर को हिंदी में बृहस्पति कहते हैं। Question number eleven is who was the viceroy of India when Congress was formed? Congress के गठन के समय भारत का वायसराय कौन था? तो कांग्रेस का गठन जब हुआ था उस समय भारत के वायसराय थे लॉर्ड डफरिन। और बात करें कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी, तो कांग्रेस की स्थापना 1885 में ए ओ ह्यूम के द्वारा की गई थी। और कांग्रेस के पहले प्रेसिडेंट जो थे वो डब्ल्यू सी, डब्ल्यू सी बनर्जी थे, Womesh Chandra Banerjee. Question number twelve is in which articles of Indian constitution emergency provisions are mentioned? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में आपातकालीन प्रावधान का वर्णन है? तो इसमें मैंने कंफ्यूजन को अवॉइड करने के लिए सीधे सीधे आंसर लिख दिए हैं। सो, चलिए डायरेक्ट आंसर के बारे में बात करते हैं। तो हमारा आंसर होगा नेशनल, भारत में तीन प्रकार की इमरजेंसी का प्रावधान है, तीन प्रकार के आपात प्रावधान है। सो आर्टिकल 352 यानी 352 में राष्ट्रीय आपातकाल, आर्टिकल 356, आर्टिकल तीन सौ, अनुच्छेद 356 के अनुसार राष्ट्रपति के द्वारा आपातकाल लगाया जा सकता है। और, और है आर्टिकल 360 यानी 360, इसमें वित्तीय इमरजेंसी का प्रावधान है यानी फाइनेंशियल इमरजेंसी का प्रावधान है। क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 13 को देखते हैं। The question number 13 is by which constitutional amendment the age of right to vote was reduced from 21 years to 18 years? किस संवैधानिक संशोधन के द्वारा मतदान के अधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष 18 वर्ष कर दिया गया? तो किस संवैधानिक संशोधन द्वारा मतदान के अधिकार को आयु मत, मतदान के अधिकार की आयु को 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया? तो ये सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो हुआ था ये इसके द्वारा किया गया। और ये जो सिक्सटी फर्स्ट यानी इकसठवां संविधान संशोधन किया गया था ये 1988 में किया गया था। ठीक है, question number 14 is Todarmal was associated with. Todarmal किससे संबंधित थे? तो टोडरमल लैंड रेवेन्यू रिफॉर्म से संबंधित थे। ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। Question number 15 is Nehru cup is related to. Nehru gold cup किससे संबंधित है? तो नेहरू गोल्ड कप की अगर हम बात करें तो ये फुटबॉल से संबंधित है। Question number 16 is Mata Tila multipurpose project is located on which river? Mata Tila बहुउद्देशीय परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो ये बेतवा नदी के तट पर स्थित है। ठीक है, जो ये माता टीला बहुउद्देशीय परियोजना है ये बेतवा नदी के तट पर स्थित है और ये उत्तर प्रदेश के ललितपुर में है। Question number 17 is a person who is not a member of parliament is appointed as minister. He had, he has to get elected to one of the houses of parliament within. एक व्यक्ति जो संसद का सदस्य नहीं है उसे मंत्री नियुक्त किया जाता है, तो उसे कितने समय के भीतर संसद के किसी एक सदन में निर्वाचित होना अनिवार्य है? तो छः महीने के भीतर उसको संसद के किसी भी एक सदन या, या फिर लोकसभा या लोकसभा या फिर राज्यसभा किसी भी एक सदन में उसमें उसका निर्वाचित होना अनिवार्य है, अन्यथा वो जो उसका अपॉइंटमेंट है एज एन मिनिस्टर वो कैंसिल हो जाएगा। Question number 18 is under which article of Indian constitution president can be impeached? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जा सकता है? तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 61 यानी अनुच्छेद 61 के तहत महाभियोग राष्ट्रपति के ऊपर चलाया जा सकता है। और बात करें वहीं आर्टिकल 72 में, तो इसमें जो, जो किसी को अगर फांसी की सज़ा होती है तो राष्ट्रपति उसे क्षमादान दे सकते हैं। ठीक है, पार्डनिंग जो होती है राष्ट्रपति के द्वारा वो आर्टिकल 72 में इसका वर्णन है। Question number 19 is EEG is used for the diagnosis of. EEG का उपयोग किसके निदान के लिए किया जाता है? तो ईईजी जो होता है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम, इसका फुल फॉर्म होता है और इसका प्रयोग ब्रेन के लिए, ब्रेन का ये एक प्रकार का टेस्ट होता है। Question number 20 is bile is formed in. पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो bile is formed in liver, पित्त का निर्माण लीवर में होता है।
और वही क्वेश्चन आए कि ये कहाँ पर स्टोर होता है, तो जो ये पित्त होता है इसका स्टोरेज होता है गाल ब्लैडर में। और पेनक्रियाज जो होता है ये इंसुलिन का सिक्रेशन करता है। ओके, ठीक है। और अगली स्लाइड पे चलते हैं हम लोग, देखेंगे अगले स्लाइड में क्या है। So now the question for you, which of the following tribe belongs to Uttar Pradesh. इस प्रश्न में आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति उत्तर प्रदेश में पाई जाती है। गारो, खासी, थारू, संथाल। आप इन चारों ट्राइब्स, ये जो चारों की चारों दिख रही हैं, इनको कमेंट बॉक्स में लिखेंगे कि ये कहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। और पिछले वीडियो में जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था चरक संहिता के लेखक कौन है, तो चरक संहिता के लेखक हैं आचार्य चरक जी, ठीक है। इन और इस क्वेश्चन को आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करेंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। So this is the end of this is the end of this video. Thank you.